Hello students, welcome back to Prabha Law Classes. आज हम डिस्कस करेंगे कॉन्स्टिट्यूशन में फंडामेंटल राइट और उससे रिलेटेड आर्टिकल के जो हमारे फंडामेंटल राइट है, टोटल सिक्स हमारे फंडामेंटल राइट्स हमें प्रोवाइड किए गए हैं। कौन सा फंडामेंटल राइट किस आर्टिकल से किस आर्टिकल में तक दिया गया है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फंडामेंटल राइट्स, देखिए नॉर्मली प्रेजेंट में अगर हम बात कर रहे हैं तो सिक्स फंडामेंटल राइट्स हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, but there was one more fundamental right in the constitution, right to property. जो राइट टू प्रॉपर्टी है यानी कि संपत्ति का अधिकार हमारा एक फंडामेंटल राइट और हुआ करता था, यानी कि प्रीवियस में अगर हम बात करें 1978 से पहले तो हमारे पास सेवन फंडामेंटल राइट होते थे, लेकिन after forty fourth constitution amendment act जो हमारा राइट टू प्रॉपर्टी यानी कि जो हमारा सेवेंथ फंडामेंटल राइट था उसको हटा करके, यानी कि उसको फंडामेंटल से हटा करके उसे हमारा जो है कॉन्स्टिट्यूशन राइट बना दिया गया और कॉन्स्टिट्यूशन में एक नया आर्टिकल जोड़ा गया 300A। अब अगर बात करें तो right to property still a constitution right under article 300A of constitution of India but not a fundamental right. जैसे मैंने अभी आपको बताया कि जो आर्टिकल 300A है वो हमारा अब एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, ना कि फंडामेंटल राइट। फर्स्ट राइट है हमारा राइट टू इक्वालिटी यानी कि समता का अधिकार। समता के अधिकार से रिलेटेड आर्टिकल हैं 14 टू 18, टोटल 5 आर्टिकल हैं जो कि हम इस ट्रिक से लर्न करेंगे। देखिए जो हमारा हैंड होता है उसमें आपकी कितनी फाइव फिंगर्स होती हैं। फाइव फिंगर्स की हम अगर बात करें तो ये हमारी फाइव फिंगर्स क्या बताती हैं इक्वालिटी को, कि भले ही ये एक समान नहीं है लेकिन क्या है, ये है इक्वालिटी के बिहाफ पर, कि भले ही कोई फिंगर छोटी है या बड़ी है लेकिन उनमें उनका जो राइट है यानी कि उनकी जो पावर है वो क्या है, वो इक्वल है, और इसी को कहते हैं इक्वालिटी। ठीक है, समता ना कि समानता। नेक्स्ट है हमारा राइट टू फ्रीडम यानी कि स्वतंत्रता का अधिकार। इससे रिलेटेड आर्टिकल है आर्टिकल 19 टू 22। अब देखिए हमारे जो राइट टू फ्रीडम है इसमें फ्री वर्ड आ रहा है। फ्री में कितने लेटर हैं? One two three and four. Four ही हमारे इससे रिलेटेड आर्टिकल है, आर्टिकल 19, आर्टिकल 20, आर्टिकल 21 और आर्टिकल 22। तो इससे हम लर्न करेंगे फ्री से हमारे फोर आर्टिकल।
नेक्स्ट हमारे हैं राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, इससे रिलेटेड आर्टिकल, आर्टिकल 23 और 24। राइट टू एक्सप्लॉयटेशन मीन्स शोषण के विरुद्ध अधिकार। अब अगर किसी का कोई शोषण कर रहा है या अगर आप आ, किसी को गन दिखा रहे हो तो क्या एक्सप्लॉयटेशन काउंट होगा। अब यहाँ पे अगर हम हैंड से गन बनाते हैं तो उसमें क्या दो फिंगर का यूज करते हैं, राइट? दो फिंगर एक्सप्लॉयटेशन। देखिए हमें सिर्फ ट्रिक के थ्रू हमें आर्टिकल लर्न करने हैं जिससे हमारा जो प्री एग्जाम होता है उसमें हमें बिल्कुल भी कंफ्यूजन ना हो और हमारे माइंड में क्लिक कर जाए। तो उससे रिलेटेड आर्टिकल कितने हैं? दो। एक्सप्लॉयटेशन को लर्न करेंगे हम किससे? अपना हैंड के द्वारा जो फिंग हम वो बनाते हैं फिंगर से गन, उसमें टू फिंगर्स यूज करते हैं हम, तो आर्टिकल 23 और 24। नेक्स्ट है हमारा right to freedom of religion, यानी कि धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। ये आर्टिकल 25 से 28 तक दिया गया है। अब देखिए यहाँ पे अगर बात आ रही है रिलीजन की, right to freedom of religion. अब रिलीजन हमारी मेजर अगर कहें तो कौन कौन से हैं? फोर हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख और आपके ईसाई। अब यहाँ पर हमारे रिलेटेड आर्टिकल कितने हैं यहाँ पे? फोर, 25, 26, 27, 28। तो राइट टू रिलीजन में जो हमारा है right to freedom of religion, उसमें फोर रिलीजन होते हैं और फोर ही उससे रिलेटेड आर्टिकल दिए गए हैं। नेक्स्ट अगर हम आते हैं कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट, आपका आर्टिकल 29 टू 30, यानी कि दो आर्टिकल इससे रिलेटेड दिए गए हैं। अब यहाँ पे वर्ड आ रहा है एजुकेशनल। अब एजुकेशन यानी कि अब जब भी आपका कोई रिजल्ट वगैरह आता है तो आप कैसे करते हैं, कैसे रिजल्ट शो करते हो, ठीक है, इस तरह का सिंबल दिखा के हैंड से फिंगर से विक्ट्री का। तो विक्ट्री यानी कि इसमें अब हमारी कितने फिंगर, टू फिंगर्स दिखाई दे रही हैं यहाँ पे, ठीक है। तो इससे रिलेटेड आर्टिकल आपके कितने हो गए, टू, ट्वेंटी नाइन और थर्टी। नेक्स्ट आपका आता है हमारा राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी। अब बात आ रही है रेमेडी की। अब रेमेडी की बात आ रही है तो हमारे कंट्री में कितने रिलीजन है, हमने अभी ऊपर देखा था कि फोर रिलीजन है। अब फोर रिलीजन है तो जितने फोर के फोर रिलीजन से रिलेटेड जो लोग हैं उन सबको रेमेडी चाहिए होगी, ठीक है। यानी कि फोर जो रिलीजन वाले लोग हैं उनको रेमेडी देने के लिए फोर ही आर्टिकल दिए गए हैं आपके किसमें, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी में। देखिए यहाँ तक तो हो गया कि कैसे आपको आर्टिकल लर्न करने हैं, कि किस राइट में कौन कौन से आर्टिकल दिए गए हैं। अब बात आती है इसकी सीक्वेंस की, किस सीक्वेंस से कैसे लर्न करें, लर्न करते समय अप डाउन हो जाते हैं। तो देखिए सबसे पहले बात आती है कि सबको पहले समान किया जाएगा, सब समान है, सब जब समान हो गए हैं, इक्वल हो चुके हैं, अब उन्हें क्या किया है कि फ्रीडम दी जाएगी कि आप अब सब समान हैं और सबको फ्रीडम है।
उसके बाद आती है कि फ्रीडम और जो आपकी इक्वलिटी है इससे रिलेटेड कोई एक्सप्लॉयटेशन नहीं होगा, ठीक है। फ्रीडम हमने दे दी और राइट भी दे दिया आपको, एक्सप्लॉयटेशन आपका कोई नहीं करेगा, आप समान हो, आप आज़ाद हो और आपका कोई भी शोषण नहीं करेगा। उसके बाद बात आती है रिलीजन की, ठीक है। अब रिलीजन बोला कि चलो रिलीजन की बात जहाँ आ रही है तो हम आपको फ्रीडम ऑफ रिलीजन भी कर देते हैं, आपका मन है आप जिस रिलीजन को चाहे फॉलो कर सकते हैं। नेक्स्ट, अब बचा क्या आपका एजुकेशन, कल्चरल और एजुकेशनल राइट। अब ये तो इम्पोर्टेंट है, एजुकेशनल राइट तो बहुत इंपॉर्टेंट है। उन्होंने बोला कि ठीक है हम ये भी आपको दे देते हैं। अब आप क्या हैं, सब समान हैं, सबको स्वतंत्रता है, किसी का कोई शोषण नहीं करेगा, सबको अपने अपने रिलीजन को फॉलो करने का राइट है और एजुकेशनल राइट भी आपको हमने दे दिए हैं। और इन सब राइट से रिलेटेड जो रेमेडी है उसके लिए हमने लास्ट में आपको दे दी कॉन्स्टिट्यूशन रेमेडी। तो ये थी हमारी छोटी सी trick. I hope it will be helpful to all of you. And at last, thanks for watching. Please like, share and subscribe.